हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं doctor Kumar education clinic. I am post doctorate in clinical metabolic medicine and physiology. तो आज हम बात ये करेंगे कि जो DIGESTIVE SYSTEM है उसको हम कैसे मजबूत करें, हम कैसे रेगुलेट करें। लगातार एक प्रॉब्लम है लोगों के साथ कि digestive problems day by day बढ़ रहे हैं और लोग उनको फिक्स नहीं कर पाते, उनको नहीं समझ पाते और हेयर एंड देयर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट, बहुत सारी थेरेपी चेंज करते हैं, बहुत सारे टेस्ट कराते हैं और रिज़ल्ट ये होता है कि वो प्रॉब्लम वहीं रहती है। लेकिन हाँ, कुछ फौरी तौर पर, कुछ टेम्परेरी, कुछ समय के लिए कुछ बदलाव करने से कुछ उन्हें फ़ायदा होता है, लेकिन फिर वो समस्या वहीं खड़ी हो जाती है और लोग बहुत परेशान रहते हैं। तो आज हम DIGESTIVE SYSTEM की जो health है वो क्यों इम्प्रूव नहीं होती है और क्या ऐसा हम करें कि जिससे DIGESTIVE SYSTEM की health ठीक हो जाए। DIGESTIVE SYSTEM से मेरा कहने का मतलब है कि डिस्पेप्सिया है या गर्ड है या एसिड रिफ्लेक्स है या फिर कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है या पेट बहुत ज़्यादा फूलता है या गैस बहुत ज़्यादा बनती है, ये सब प्रॉब्लम्स लोगों को होते हैं। और कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है कि भूख बहुत ज़्यादा लगती है, कुछ लोगों को प्रॉब्लम रहती है कि भूख भूख बहुत कम लगती है, कुछ लोगों का वेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, कुछ लोग पतले ही रहते हैं। तो आखिर ये सब क्यों होता है, तो इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। देखो, यदि आप ये सोचते हैं कि DIGESTIVE SYSTEM को कोई एक टैबलेट खा के या कोई एक सिरप लेके आप ठीक कर सकते हैं तो आप बिल्कुल गलत हैं। DIGESTIVE SYSTEM यानी हमारा गट यानी हमारा पेट हमारे शरीर का एक ऑर्गन्स है, एक हिस्सा है और जब तक आप दिमागी रूप से स्वस्थ नहीं होंगे आपका पेट भी स्वस्थ नहीं हो सकता और जब तक आप पेट आपका ठीक नहीं होगा आपका दिमाग भी स्वस्थ नहीं रह सकता। इसको इस तरीके से समझिए कि DIGESTIVE SYSTEM को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको डिसिप्लिन होना होगा, आपको अच्छी नींद लेनी होगी, स्ट्रेस से आपको बचना होगा और जो एक फियर है, जो नेगेटिविटी है, जो ओवर थिंकिंग है, उससे आपको बचना होगा। जब तक आप अपनी सोच को रेगुलेट नहीं करेंगे, सोच को फिक्स नहीं करेंगे, अच्छे से नींद नहीं लेंगे, टाइम से खाना नहीं खाएंगे और खाने को आप जब तक एंजॉय नहीं करेंगे, अच्छे से चबा के नहीं खाएंगे, तो ये प्रॉब्लम्स नहीं ठीक हो पाएंगी। तो कुछ टिप्स हम आज आपको देंगे कि यदि वो आप फॉलो करें तो आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा होगा और आप डाइजेस्टिव प्रॉब्लम से बच जाएंगे और आप अपने DIGESTIVE SYSTEM को मजबूत कर पाएंगे। देखो, यदि DIGESTIVE SYSTEM को मजबूत करना है तो पहले ये समझना होगा कि हमारे डाइजेशन में या DIGESTIVE SYSTEM को कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं। देखो, सबसे पहला है स्ट्रेस।
दूसरा है स्लीपिंग डिस्टर्बेंस, अच्छी नींद ना आना। तीसरा है बहुत ज़्यादा एसिडिक फूड, एसिडिक फूड से मतलब है बहुत ज़्यादा चाय कॉफ़ी पीना, सिगरेट है, तम्बाकू है, या फिर बहुत ज़्यादा तली भुनी चीज़ें, स्पाइसी ऑयली वाली चीज़ें खाना, ये सब आपके DIGESTIVE SYSTEM को परेशान करती हैं, बीमार करती हैं। उसके बाद आता है कि ऐसी कुछ चीज़ें हो सकती हैं कि जो आपके DIGESTIVE SYSTEM को प्रमोट करें, आपके डाइजेशन को प्रमोट करें, आपके एंजाइम को प्रमोट करें और आपके सिस्टम को रेगुलेट करें। तो उसमें है कि आप अच्छे से फाइबर लें, नेचुरल फाइबर का चुनाव करें और जितना हो सके आप खाने को जितना जल्दी कुक होने के बाद खा लें उतना आपके लिए बेटर है। Reboiled food, packed food, refrigerator food, इन सब से आप बचें। दूसरा है कि आपको जो सीजनल फाइबर्स हैं यानी फ्रूट्स हैं, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स आपके DIGESTIVE SYSTEM को प्रमोट करती हैं, एंजाइम्स के सिक्रीशन को प्रमोट करती हैं। और यदि फिर भी किसी को डाइजेस्टिव संबंधित प्रॉब्लम्स हैं तो आप अच्छी क्वालिटी की चटनी ऐड कर सकते हैं अपने फूड में। चटनी से मेरा मतलब है कि शिमला मिर्च हो उसमें, उसमें धनिया हो, उसमें पुदीना हो, उसमें लहसुन हो, उसके अंदर प्याज हो, उसके अंदर थोड़ी मात्रा में अदरक भी हो सकता है और उसके कर्ड हो, मतलब दही भी ऐड करें उसमें। तो एसिडिक होती है चटनी वैसे, लेकिन यदि आप कर्ड ऐड कर लेंगे तो चटनी काफ़ी न्यूट्रलाइज हो जाएगी और जो आपकी ग्रीन प्योर जो चटनी होती है जो घर की चीज़ों से बनती है वो आपके डाइजेशन को प्रमोट करती है, वो एंजाइम के सिक्रीशन को प्रमोट करती है और आपकी वो किडनी की और लीवर की और इंटेस्टाइन की फंक्शनिंग को प्रमोट करती है। तो आप अच्छी क्वालिटी की चटनी ऐड कर सकते हैं। कर्ड खाएं, उसमें बहुत अच्छा फाइबर है, उससे आपका डाइजेशन प्रमोट होता है। दूसरा, ग्रीन रेड वेजिटेबल्स खाएं, पपैया खाएं, अमरूद खाएं, ये सब आपके डाइजेशन को प्रमोट करेंगे। पोहा खाएं, खिचड़ी दलिया खाएं, मल्टीग्रेन दलिया खाएं, अच्छी क्वालिटी की चपाती खाएं और जो नॉर्मल राइस भी आप खाते हैं राइस भी खाएं, ये सब आपके डाइजेशन के लिए बहुत अच्छे हैं। लेकिन आवश्यकता इस बात की है कि एक तो खाना मिस ना करें, दूसरे हमारी बॉडी के अंदर 70% वाटर है, तो आप ये मेक श्योर करिए कि आपके फूड का जो वॉल्यूम है 70% लिक्विड होना चाहिए। 70% लिक्विड से मेरा मतलब है कि उसमें आपका छाछ हो, उसमें आपकी दही हो, उसमें आपका कम चिकनाई वाला दूध हो, उसमें आपका पानी हो, ये सब 70% आप वॉल्यूम रखिए और 25% आप सेमी सॉलिड और सॉलिड रखिए। तो आप यदि इस रेशियो को ठीक करते हैं तो आपका DIGESTIVE SYSTEM का आपने लोड कम कर दिया और DIGESTIVE SYSTEM इस रेशियो से यदि आप फूड देंगे अपने DIGESTIVE SYSTEM को तो वो एंजॉय करेगा, रिजॉइस करेगा और उस पर लोड कम होगा। जब लोड कम होगा उसकी फंक्शनिंग इंप्रूव होगी तो डाइजेस्टिव संबंधित जो प्रॉब्लम्स हैं उनसे भी काफ़ी हद तक आप बच पाएंगे।
दूसरा, ओवर eating ना करें। ओवर eating एक बहुत बड़ी समस्या है, DIGESTIVE SYSTEM को लोड करती है ओवर eating, और उससे आपको बहुत दूसरी प्रॉब्लम्स पैदा होते हैं। ओबीज आप हो जाते हो, फैटी लिवर आपका हो जाता है, दूसरे आपका जो मेटाबॉलिक रेट है वो गड़बड़ा जाता है, मोटिलिटी आपकी गड़बड़ा जाती है और आपको कॉन्स्टिपेशन, गैस, ब्लोटिंग ये सब आने लग जाता है। तो ओवर eating बहुत डेंजरस है, उससे बहुत बड़े नुकसान होते हैं आपको और आपको पेट संबंधित बीमारियां भी फिर आती हैं बाद में। तो ओवर eating से बचना है। दूसरा, खाने को अच्छे से चू करके खाइए। खाना खाते समय आप केवल खाने के बारे में सोचिए और कम से कम दस से पंद्रह मिनट आप खाना खाने में लगाइए। खाने को अच्छे से चू करिए। जब आप चू करते करते फील करें कि सलेवा का सिक्रीशन स्टार्ट हो गया है और आप कुछ मतलब आप लुगदी, खाने की जो लुगदी है उसको महसूस करते हैं कि वो थोड़ी सी मीठी लगने लगी है, तब उसको आप अंदर सटकें। तो ये एक सही तरीका होगा। और दूसरे लेवल पे है कि कुछ ना कुछ फिज़िकल एक्सरसाइज ज़रूर करें। आजकल देखा जा रहा है कि लोग बहुत लंबे समय तक एक पॉस्चर में बने रहते हैं, जिसके कारण DIGESTIVE SYSTEM की प्रॉब्लम्स डे बाय डे बढ़ रही हैं। तो एक पॉस्चर में ना बने रहें, बीच बीच में ब्रेक लें, बॉडी को और कुछ ना करें तो स्ट्रेच कर लें, थोड़ा सा ऊपर खींच लें, ताड़ासन कर लें, एक स्ट्रेट रहें थोड़ी देर तक। आप चेयर पे बैठ के भी आप बॉडी को थोड़ा सा स्ट्रेट स्ट्रेट कर सकते हैं, खींच सकते हैं लाइक दिस, और पूरा होल्ड करके रखें। यदि दो से पाँच मिनट बीच में आप ब्रेक में इस तरह से बॉडी को खींच के रखते हैं तो इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा, आपका पॉस्चर भी ठीक होगा, आपके जो नेक की मसल्स हैं, शोल्डर की मसल्स हैं वो भी स्ट्रेच होंगी और आपको बेटर फील होगा। प्लस आप वॉकिंग करें, कोई ना कोई फिज़िकल एक्सरसाइज, फिज़िकल व्यायाम ज़रूर करें। DIGESTIVE SYSTEM के लिए भी व्यायाम उतना ही ज़रूरी है जितना दिमाग और पूरे शरीर के लिए। तो वॉकिंग करना या कोई फिज़िकल एक्सरसाइज करना आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। और हफ्ते में एक या दो दिन आप अपने पेट पे ऑयल मसाज करें और गर्म पानी से आ, फिर बाथ लें, तो दैट विल बी हेल्पफुल। कुछ लोग यदि कॉन्स्टिपेशन बना रहता है तो थोड़ा सा फाइबर इंक्रीज़ कर दें और सीजनल बेल पत्थर एक फ्रूट्स है वो आप खाएं, वो पेट के लिए बहुत अच्छा है और उससे आपका DIGESTIVE SYSTEM काफ़ी रेगुलेट हो जाता है। यदि आपको कॉन्स्टिपेशन रहता है तो ईसबगोल और त्रिफला चूर्ण या फिर टैबलेट का सहारा लें DIGESTIVE SYSTEM को रेगुलेट करने के लिए। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आपके DIGESTIVE SYSTEM को प्रमोट करेंगी और डाइजेशन को इम्प्रूव करेंगी, जिससे ओवरऑल health भी आपका इम्प्रूव होगा। Thank you very much and take care yourself.